नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ लूसी और आप देख रहे हैं अपना channel Lucy's creation. Hello friend, आज मैं लेके आई हूँ full sleeve double katori blouse का cutting and stitching. तो चलिए देखते हैं, पहले इसका cutting कर लेते हैं, उसके बाद हम stitching दिखाएंगे। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में मत भूलिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो प्लीज़ कमेंट करना मेरे चैनल पे, मैं हर कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देती हूँ और आपका ख्वाहिश में रखती हूँ। तो चलिए पहले आप इसका cutting देख लेते हैं। यह है वन मीटर का फैब्रिक जिसमें हम पूरा blouse full sleeve cutting करेंगे। इस साइड हम स्लीव का भाग रखेंगे, पहले हम स्लीव का भाग cutting कर लेते हैं।
सो फ्रेंड, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो घंटी है प्लीज़ उसको दबाइए।
ये blouse का पूरा chart, measurement chart, full length है थर्टीन इंच, shoulder है फोर्टीन इंच, Arm hole है फिफ्टीन इंच, Chest है थर्टी फोर इंच, Waist है ट्वेंटी एट इंच, Front neck है सेवन इंच, क्योंकि ये full sleeve high neck blouse होगा तो इसलिए Front neck है, बैक नेक नहीं है। sleeve length है ट्वेंटी वन इंच, स्लीव open है सेवन इंच। तो पहले हम स्लीव का भाग cutting कर लेंगे। तो पहले हम स्लीव का लेंथ ले लेते हैं। यहीं से हम स्लीव का लेंथ लेंगे। ट्वेंटी वन इंच है स्लीव का लेंथ और हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। इसमें हम मोड़ेंगे नहीं क्योंकि जो सिलवेज है यहीं पे हम छोड़ देंगे, तो इसलिए हम यहीं पे सिर्फ Arm hole के लिए हाफ इंच ले लेते हैं। तो ट्वेल्व एंड हाफ इंच में मार्क कर लिया, इसको ऐसे काट देंगे।
Blouse का लेंथ है थर्टीन इंच और वन इंच लेंगे हम stitching करने के लिए, तो फोर्टीन इंच पे हम मार्क कर लिया। Shoulder का लेंथ है फोर्टीन इंच, फोर्टीन का आधा है सेवन इंच, तो सेवन इंच पे हम मार्क कर लिया। और पॉइंट फाइव इंच लेंगे हम stitching करने के लिए, तो टोटल होगा seven point half inch. Arm hole है फिफ्टीन इंच, फिफ्टीन का आधा है सेवन एंड हाफ इंच, तो सेवन एंड हाफ इंच में हमने मार्क कर लिया। Shoulder और Arm hole को सीधा लाइन ड्रॉ कर लिया।
Chest है थर्टी फोर इंच, थर्टी फोर का वन फोर्थ है एट पॉइंट हाफ इंच, तो एट पॉइंट हाफ इंच में मार्क कर लिया। पॉइंट फाइव इंच माने आधा इंच हमने एक्स्ट्रा लेंगे बॉडी लूजनेस, और वन इंच लेंगे हम एक्स्ट्रा जो बाद में हम लूज करने के लिए, तो टोटल होगा हमारा टेन इंच। और इसी को हम सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
Shoulder लिए थे हम सेवन पॉइंट हाफ इंच, वही से हम point seven five inch minus कर लिया, तो टोटल होगा हमारा six point seven five inch. तो चेस्ट लाइन पे हम six point seven five inch पे मार्क कर लिया और इस पॉइंट को और इस पॉइंट को हमने सीधा कैप्चर करके लाइन ड्रॉ कर लिया।
और इस कोना से हम वन इंच अप कर लेंगे क्योंकि Arm hole शेप देने के लिए। और इस स्केल की मदद से हम Arm hole का शेप दे देंगे। Waist है twenty eight inch, twenty eight का वन फोर्थ है सेवन इंच, वहीं पे मार्क कर लिया। वन इंच लिया डाट के लिए और वन इंच लिया एक्स्ट्रा बाद में लूज़ करने के लिए। चेस्ट लाइन और वेस्ट लाइन को मिला देंगे। अब हम नेक का चौड़ाई लेंगे, नेक का चौड़ाई लेंगे 2.5 इंच और यहीं से shoulder को डाउन करने के लिए लेंगे 1.25 इंच। तो दोनों साइड पे मार्क कर लिया। नेक विथ पॉइंट से shoulder को हमने ऐसे लाइन ड्रॉ कर लिया। Waist का वन फोर्थ है सेवन इंच, उसका आधा है थ्री पॉइंट हाफ इंच, तो थ्री पॉइंट हाफ इंच पे मार्क कर लिया। और डाट का चौड़ाई लेंगे वन इंच, तो वहीं पे मार्क कर लिया। और डाट का लंबाई लेंगे हम फोर पॉइंट हाफ इंच, तो यहीं से हम फोर पॉइंट हाफ इंच पे मार्क कर लिया। और ऐसे हम डाट को शेप दे देंगे। बैक पार्ट का drafting हो चुका है, अब हम इसको cutting कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो घंटी है प्लीज़ उसको दबाएं, मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा।
देखो बैक पार्ट हमारा cutting हो चुका है। अब हम नॉच लगा लेते हैं। अब हम फ्रंट पार्ट cutting कर लेते हैं। कपड़ों को सिंगल पार्ट में रखा क्योंकि कपड़ा कम है, इसलिए हम पहले वन पीस निकाल लेंगे, उसके बाद बचे हुए कपड़ों से हम दूसरा पार्ट निकाल लेंगे।
पहले हम कपड़ों को सीधा करने के लिए एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं ऐसे। नीचे से हम थ्री पॉइंट हाफ इंच छोड़ के मार्क कर लेते हैं क्योंकि blouse का लेंथ लिए थे हम थर्टीन इंच, तो थर्टीन इंच के लिए हम नीचे से थ्री पॉइंट हाफ इंच छोड़ के मार्क कर लेते हैं। और इस लाइन से हम टू इंच छोड़ के मार्क कर लेंगे। और इस पॉइंट को हम स्केल से लाइन ड्रॉ कर लेंगे सीधा। और इस लाइन को छोड़ के हम बैक पार्ट को ऐसे बिठाएंगे और बैक पार्ट को ऐसे पूरा ड्राइंग कर लेंगे। Arm hole side, seam side पूरा ऐसे ड्राइंग कर लेंगे। यहीं से हम Front neck का लेंथ लेंगे 5.5 इंच, तो 5.5 इंच पे मार्क कर लिया। और नेक लेंथ को सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे ऐसे और इस पॉइंट और इस पॉइंट को ऐसे मिलाएंगे। यहीं से हम नेक का विड्थ लिया था 2.5 इंच, तो इसके साथ हाफ इंच प्लस करके यहीं से हम थ्री इंच पे मार्क कर लेंगे।
इस पॉइंट से हम हाफ इंच ऊपर मार्क कर लेते हैं और इसी पॉइंट से टू इंच नीचे और एक मार्क कर लेते हैं।
इस दोनों पॉइंट को ऐसे जोड़ लेंगे और वहीं से हम इसी को ऐसे बॉक्स बना लेंगे।
और इस दोनों पॉइंट को ऐसे तिरछा करके मिलाएंगे नेक शेप देने के लिए। यहीं से हम फास्ट कटोरी का लेंथ रखेंगे सिक्स इंच, तो सिक्स इंच पे मार्क कर लिया। यहीं से हम फास्ट कटोरी का विड्थ लेंगे। फास्ट कटोरी का विड्थ कैसे निकाल लेंगे, थर्टी फोर डिवाइड टेन, तो होगा थ्री पॉइंट फोर इंच। तो थ्री पॉइंट फोर को डबल करने से होगा, यहीं से थ्री पॉइंट फोर इंच ऐसे लेके डबल करोगे तो होगा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव इंच, तो पौने सात इंच। इस पॉइंट से हम पौने सात इंच पे मार्क कर लेंगे और हाफ इंच लेंगे हम stitching करने के लिए, तो टोटल होगा हमारा सेवन पॉइंट टू फाइव इंच। और ऐसे सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस पॉइंट से हम वन पॉइंट फोर इंच पे मार्क कर लेंगे ऊपर की तरफ, और यहीं से हम वन पॉइंट फोर इंच ऊपर तरफ मार्क कर लेंगे। इस साइड यहीं से यहीं तक हम आधा कर लेंगे इस लाइन को। सेवन पॉइंट टू फाइव का आधा होगा थ्री पॉइंट सिक्स इंच, जो साढ़े तीन इंच से एक सूता ज़्यादा होगा। इस पॉइंट और इस पॉइंट को तिरछा करके मिलाएंगे स्केल से, और इस पॉइंट और इस पॉइंट को मिलाएंगे। यह है बैक Arm hole, तो shoulder डाउन से हम यहीं से हम सिक्स पॉइंट टू इंच पे मार्क कर लेंगे, क्योंकि सिक्स पॉइंट टू इंच पे shoulder डाउन था। और ये जो सिक्स पॉइंट टू फाइव इंच का लाइन है इसको आधा कर लेंगे हम, तो होगा थ्री पॉइंट वन इंच। तो थ्री इंच और वन सूतों पे ले लेंगे हम मार्क, और वहीं से हम अंदर साइड हाफ इंच पे मार्क कर लेंगे। और फ्रेंच स्केल के मदद से हम ऐसे फ्रंट Arm hole का शेप दे देंगे। ये हो गया हमारा फ्रंट Arm hole. और फ्रंट Arm hole से हम 2.75 इंच पे मार्क कर लेंगे इस पार्ट के लिए, तो यहीं पे मार्क कर लिया। इस पॉइंट और इस पॉइंट को हम ऐसे मिलाएंगे कर्व करके। ये हो गया हमारा फर्स्ट कटोरी। अब हम सेकेंड कटोरी का माप लेंगे। फर्स्ट कटोरी लेंथ से हम नीचे फोर इंच डाउन कर लेंगे। यह है सेकेंड कटोरी का लेंथ, तो फोर इंच पे डाउन कर लिया। और इसी को हम सीधा ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह, और इस साइड पे हम सीधा ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह। यहीं से हम नीचे हाफ इंच डाउन कर लेंगे और यहीं से हम वन पॉइंट फोर इंच नीचे डाउन कर लेंगे और यहीं से वन इंच अप कर लेंगे। इस पॉइंट और इस पॉइंट को ऐसे मिलाएंगे तिरछा करके, और इस पॉइंट और इस पॉइंट को ऐसे मिलाएंगे तिरछा करके। और इस लाइन का ये है मिड पॉइंट, तो इस मिड पॉइंट और इसको ऐसे तिरछा करके मिलाएंगे। और ये हो चुका है हमारा सेकेंड कटोरी। और इस लाइन से हम फिर से बैक पार्ट को बिछाएंगे और साइड सीम को लाइन ड्रॉ कर लेंगे ऐसे।
यहीं से यहीं का माप देख लेते हैं। यहीं से यहीं का माप है थ्री पॉइंट हाफ़ इंच, तो यहीं से हम टू पॉइंट सेवन फाइव इंच पे मार्क कर लेंगे और इसी को हम ऐसे शेप दे देंगे बेल्ट पार्ट को। ये निकल गया हमारा बेल्ट पार्ट। अब हम इस पार्ट को निकाल लेंगे। पहले हम इस कटोरी का राउंड निकाल लेंगे, फास्ट कटोरी का राउंड निकाल लेंगे। तो यहीं से हम इंच टिप को यहीं से घुमा के थोड़ा थोड़ा करके घुमा के यहीं पे लेके आएंगे। ये हो गया हमारा six and half inch. First katori का लेंथ हुआ है सिक्स एंड हाफ इंच। वही सिक्स एंड हाफ इंच को यहीं से बिठाएंगे और यहीं तक देख लेंगे कितना है। यह है टेन इंच तक हो रहा है। तो दोनों कटोरी का राउंड है टेन इंच। टेन इंच से हम वन इंच माइनस करेंगे क्योंकि दोनों कटोरी के stitching के लिए वन इंच चला जाएगा। अब हम यहीं से राउंड करके माप लेंगे, नाइन इंच जहाँ पे होगा वहीं पे हम छोड़ेंगे। तो ऐसे इंच टेप बिठा के घुमा के ऐसे पहली बार यहीं पे छोड़ा था, नहीं छोड़ेंगे। ये है नाइन इंच, तो यहीं पे मार्क कर लिया। ये हो गया हमारा एस पार्ट का लंबाई और स्केल को ऐसे बिठा के हम शेप दे देंगे। ये हो गया हमारा एस पार्ट। यह है एक, यह है दो, यह है तीन और यह है चार। तो फ्रंट पार्ट का चार पीस है। तो अब हम इसको cutting कर लेते हैं। सो फ्रेंड, cutting के टाइम ध्यान से देखना क्योंकि हमने जो ड्राइंग किया है थोड़ा सा कम दिख रहा है, तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि cutting आप अच्छे से देख के cutting कर लेना मेरे साथ। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक they देना। पहले हम सिंगल पार्ट cutting किए थे, अब हम दूसरा पार्ट cutting कर लेते हैं बचे हुए कपड़ों से। तो देख सकते हो आप मैं कैसे बचे हुए कपड़ों से दूसरा पार्ट cutting कर रही हूँ। तुम लोग भी इसी तरह दूसरा पार्ट भी cutting कर लेना आपके बचे हुए कपड़ों से। चलिए फ्रेंड, फुल स्लीव cutting करने का सही तरीका आपको बताते हैं। पहले हम स्लीव का लेंथ ले लिया था 21 इंच, स्लीव का लेंथ हाफ इंच लिया है Arm hole stitching करने के लिए। अब हम बैक पार्ट को बिठाएंगे और यहीं से यहीं का माप ले लेंगे। यहीं से यहीं का माप है सेवन एंड हाफ इंच, तो सेवन एंड हाफ इंच के साथ हाफ इंच और प्लस कर लेंगे तो एट इंच पे हम मार्क कर लिया। और इस पॉइंट को एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। थर्टी फोर Chest के लिए यहीं से हम बाजू के लिए three and half inch down कर लिया और इसी को भी सीधा फोल्ड साइड के साथ ज्वाइन कर लिया। स्लीव का open है सेवन इंच, सेवन का आधा है थ्री एंड हाफ इंच, वहीं पे मार्क कर लिया और वन इंच लिया एक्स्ट्रा बाद में लूज कर। और इंची टेप की मदद से हम यहीं से यहीं तक मिलाया। सेम यहीं से हम वन इंच छोड़ के मार्क कर लेंगे जो एक्स्ट्रा था। साइड पे जो वन इंच एक्स्ट्रा लिया था उसी को भी मार्क कर लिया और इस पॉइंट और इस पॉइंट को तिरछा करके ऐसे मिलाएंगे और हल्का हाथों से घुमा के हम पीछे का बाजू का शेप दे दिया। अब हम सामने बाजू का शेप दे देंगे, थोड़ा सा डाउन करके ऐसे घुमा के थोड़ा सा डाउन करके शेप दे दिया। ये हो गया सामने का बाजू। स्लीव का cutting कर लिया। अब हम स्लीव को खोल के सामने का बाजू का cutting कर लेते हैं।
और यहीं पे मिडिल पे हम नॉच लगा लेते हैं। स्लीव का पूरा कटिंग हो चुका है। यह है पूरा बॉडी। तो फ्रेंड मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए अब हम आपको stitching दिखाते हैं। पहले पार्ट को ऐसे रख के नीचे से ऐसे फोल्ड करके हाफ इंच छोड़ के हम पहले इसको stitching कर लेंगे। एक डाट के आकार से इसको स्टिच कर लेंगे पहले। अब हम पहली कटोरी के ऊपर दूसरा कटोरी रखेंगे और ऊपर साइड से हम हाफ इंच छोड़ के इसको stitching कर लेंगे। इस तरह थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है, इसको हम साइड से cutting कर देते हैं। ये देखिए कटोरी हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इस पार्ट को इसके साथ अटैच करेंगे, ऐसे रखेंगे और दोनों को पकड़ के ऐसे हाफ इंच छोड़ के हम कटोरी और इस पार्ट को ऐसे जोड़ लेंगे। हल्का हल्का हाथों से इसको स्टिच करना, खींचिए मत ज़्यादा। देखिए हो चुका है। अब हम बेल्ट पार्ट को इसके साथ अटैच कर लेंगे। बेल्ट पार्ट को इस तरह रख के हम हाफ इंच छोड़ के ऐसे स्टिच कर लेते हैं। तो ये देखिए कंप्लीट हो चुका है stitching. इसके ऊपर से हम और एक स्टॉप स्टिच दे दिया। इसी तरह हम दूसरा पार्ट को भी तैयार कर लिया। ये हो चुके हैं हमारा दोनों पार्ट। एक साइड हुक पट्टी और एक साइड हुक होल पट्टी रखेंगे ऐसे। हुक होल पट्टी को पहले हम हाफ इंच छोड़ के stitching कर लेते हैं। अब हम इसको मोड़ लेते हैं, इसके ऊपर से और एक स्टिच दे देंगे।
हुक होल पट्टी हमारा रेडी हो चुका है। अब हम हुक पट्टी बिठाएंगे। तो इस तरह हम हुक पट्टी को बिठा लेंगे और हम बॉल पिन अटैच करके हुक पट्टी को ऐसे छोड़ देंगे। तो दोनों पार्ट हमारा रेडी हो चुका है। इसको अटैच कर लेंगे ऐसे blouse की तरह और इसके ऊपर हम बैक पार्ट को बिठाएंगे। दोनों shoulder को एक साथ रख के बॉल पिन से अटैच कर लेंगे। तो ये देखो पूरा हमारा फिटिंग्स हो चुका है। तो अब हम shoulder को स्टिच कर लेते हैं और साइड में जो एक इंच छोड़ा था उसको छोड़ के हमने स्टिच कर लिया। सेम इस तरह हम इस साइड पे shoulder को स्टिच कर लेते हैं और सेम इस तरह एक इंच छोड़ के साइड को स्टिच कर लेते हैं। अब डाट को इस तरह पकड़ के हम हाफ इंच छोड़ के डाट को स्टिच कर लेंगे। दूसरा साइड पे भी सेम डाट को स्टिच कर लेते हैं। Blouse रेडी हो चुका है। अब हम कॉलर लगाएंगे। तो सिलाई से यहाँ तक हमने जो है वहीं पे ढाई इंच पे हम मार्क कर लेते हैं। ऊपर से ढाई इंच पे मार्क कर लिया। सेम इस तरह हम सिलाई से ढाई इंच छोड़ के मार्क कर लिया और दोनों मार्क को एक साथ ऐसे पकड़ लेंगे। Blouse को ऐसे रख के मार्क को एक से पकड़ के हम नॉच लगा लेते हैं।
और वहीं से पीछे साइड नेक को ऐसे हम ना टेप को रख के देख लेते हैं कितना है 5.25 इंच। तो उसको डबल करने से होगा साढ़े दस इंच। तो इस तरह हमने कपड़ों को वन फोल्ड कर लिया। नेक का राउंड था 5.25, उसी के साथ हम 0.25 और प्लस कर लेंगे stitching करने के लिए। तो साढ़े पाँच इंच में हम फोल्ड किया हुआ कपड़े पे साढ़े पाँच इंच छोड़ के मार्क कर लिया और नीचे से हम वन इंच छोड़ के मार्क कर लेते हैं इस तरह। स्केल से हम सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे इसको। सेम एक इंच स्केल का माप है तो सेम इस साइज़ का एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह। इस पॉइंट से हम पौने एक इंच ऊपर एक मार्क कर लेते हैं तिरछा करके
और हल्का हाथों से कर्व करके इसको इस लाइन के साथ मिलाएंगे। और इस लाइन से हम इंच टेप को ऐसे रख के वन इंच छोड़ के हम मार्क कर लेते हैं इस तरह। और सेम इसको हल्का हाथों से शेप दे देंगे और इस पॉइंट को हम राउंड करके इस तरह मिलाएंगे। आप चाहे तो इसको स्ट्रेट भी रख सकते हो। और इस लाइन के नीचे से हम सिलाई मार्जिन छोड़ के पॉइंट टू फाइव इंच छोड़ के यानी एक सूता छोड़ के ऊपर से भी एक सूता छोड़ के इस तरह हम cutting कर लेंगे। इस तरह हम cutting कर लेते हैं इसको। इस साइड हम सिलाई मार्जिन ले लिया था ड्राइंग के टाइम, तो इसको हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम cutting कर लेते हैं। एक्स्ट्रा हम नहीं चाहिए इस साइड। इसी तरह हम दूसरा पीस भी cutting कर लेंगे, क्योंकि पहले हम वन पीस cutting किए थे, अब हम और एक पीस cutting कर लेते हैं। अब हम ड्राइंग किया पीस को ऐसे खोल लेंगे और उल्टा करके इसको ऐसे मोड़ लेंगे और इसके बाद हम हाथों से इसको ऐसे डेप डेप करके दूसरा साइड इसका छाप लेंगे इस तरह। इसी के ऊपर इसको रख देंगे और इस साइड से हम लाइन बराबर जैसे ड्राइंग किया है उसी लाइन से हम stitching कर लेते हैं इस तरह। एक्स्ट्रा कपड़ों को हम cutting कर लिया और नॉच लगा लेते हैं इस तरह, जैसे धागा ना कट जाए। अब हम इसको उल्टा कर लेते हैं। उल्टा कर लिया और सिलाई किया साइड पे हम इसी तरह ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे कॉलर के ऊपर से और कॉलर को मोड़ लेंगे और बीच पॉइंट पे एक नॉच लगा लेते हैं। और blouse को ऐसे रखेंगे, blouse के ऊपर कॉलर को ऐसे रखेंगे, दोनों नॉच पॉइंट को एक साथ रखेंगे और इस तरह पकड़ के हम बीच पॉइंट से हाफ इंच छोड़ के हम stitching करेंगे। बीच पॉइंट से stitching करने से दोनों साइड stitching का कॉलर आपका सेम होगा। तो इस तरह आप stitching करते जाना और shoulder पे जो स्टिच है उस लाइन को पीछे साइड कर देना stitching के टाइम। सेम दूसरा साइड उल्टा कर लेते हैं blouse को और कॉलर को इस तरह हाफ इंच छोड़ के हम stitching कर लेंगे।
सेम shoulder का जो स्टिच लाइन है उसको हम पीछे कर देंगे और इस तरह हाफ़ इंच छोड़ के हम कॉलर को अटैच कर लेते हैं बॉडी के साथ। हो चुका है हमारा कॉलर अटैच। ये देखो कॉलर हमने अटैच कर लिया। अब हम नेक फिनिशिंग कर लेते हैं। पोटी करने के लिए कपड़ा को हम बायस में कटिंग कर लेते हैं इस तरह और इसको हम बॉल पिन को खोल लेते हैं और ब्लाउज़ को उल्टा करके उल्टा साइड पे हम पट्टी को सीधा साइड रखेंगे ऐसे मोड़ के और हाफ़ इंच छोड़ के हम जैसे नेक का पट्टी बिठाते हैं वैसे ही हम पट्टी को बिठाएँगे। हाफ़ इंच छोड़ के हम इस तरह stitching कर लेंगे, कॉलर को पीछे साइड कर देंगे और इस तरह हमने नॉच लगा लेते हैं। अब हम इसको ऊपर से एक स्टॉप स्टिच दे दिया और जैसे हम मोड़ की हेमिंग करते हैं वैसे ही मोड़ लेंगे। ये देखो हेमिंग करने के लिए रेडी हो चुका है। इस तरह इस साइड पे हम कर लेते हैं। ये देखो दोनों साइड हमने तैयार कर लिया, नेक फिनिशिंग हो चुका है। अब हम नीचे का पट्टी रेडी कर लेते हैं। सो फ्रेंड ब्लाउज़ का बॉडी रेडी हो चुका है। ये देखो हेमिंग कर लिया नेक को और पट्टी भी बिठा लिया कमर पे। अब हम स्लीव लगा लेते हैं। स्लीव जैसा है वैसे ही रखेंगे हम, इसमें कुछ नहीं करेंगे। और इसका जो फ्रंट साइड है, ब्लाउज़ का फ्रंट साइड दोनों एक साथ रख के ब्लाउज़ के अंदर रखेंगे और और इस तरह पकड़ के हम बीच में से हाफ़ इंच छोड़ के shoulder से स्टिच कर लेंगे। बीच में से stitching करने से आपको stitching करना इजी हो जाता है, इसलिए हम बीच में से करके आपको दिखा रहे हैं। अब हम एक इंच जो एक्स्ट्रा छोड़ा था उसी साइज़ से हम stitching कर लेते हैं स्लीव को और बॉडी के साथ अटैच कर लिया। ये देखो stitching कर लिया स्लीव का। तो इस तरह हम दूसरा साइड पे भी stitching कर लेते हैं स्लीव का। ब्लाउज़ हमारा रेडी हो चुका है, दोनों साइड हमने स्लीव लगा लिया। अब हम हुक के लिए यहाँ पे पिन लगा लिया। सो फ्रेंड ब्लाउज़ मेरा रेडी हो चुका है। यह है फुल स्लीव, यह है ब्रा कट और यह है कॉलर। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना। आज के लिए।